सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल CrazyGkTrick और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को दबाएं।
Hello friends, welcome to CrazyGkTrick। दोस्तों, indian geography के देखिए सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत की झीलों के बारे में, मतलब Indian lakes के बारे में। इस वीडियो में देखिए हम भारत की झीलों से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। आपने अगर ये वीडियो पूरा देख लिया तो एग्जाम में भारत की झीलों से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा, आपका कभी भी गलत नहीं होगा। ओके, मैं आपको देखिए बहुत सारी ट्रिक भी बताऊंगा उसमें, तो आप बड़ी आसानी से याद कर पाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, पहले मैंने भारत की झीलों से रिलेटेड एक वीडियो बना रखा था जिसमें हमने बहुत सारी ट्रिक देखी थी, ठीक है, बहुत सारी झीलों को हमने याद करा था। उसमें देखिए भारत की झीलों से रिलेटेड सभी क्वेश्चंस कवर नहीं हो पाए थे, कुछ कुछ क्वेश्चंस रह गए थे, तो वो इस वीडियो में देखिए हम अच्छे से उन्हें पूरा करेंगे। इस वीडियो में देखिए हम कुछ नई ट्रिक्स भी देखेंगे, कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हम कवर करेंगे, मतलब आपका कुछ भी नहीं छूटेगा। ओके, तो अगर आपने देखिए पहले वाला झीलों से रिलेटेड वीडियो नहीं देखा है तो उसे देख लीजिए, एक बार आपका रिवीजन हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत में मीठे पानी वाली सबसे बड़ी झील कौन सी है? एग्जाम में देखिए कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया ये। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि भारत में मीठे पानी वाली सबसे बड़ी झील कौन सी है? वुलर झील है। देखिए वुलर झील जो है ये कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो मैंने आपको इसको याद करने की ट्रिक बताई थी। देखिए वुलर में आगे का देखिए वर्ड पकड़िए, वूलन जैसा हमको यहाँ पर साउंड जो है वो मिल जाएगा। तो वूलन के कपड़े कब पहनते हैं? जब ठंडी ज़्यादा होती है। तो जम्मू कश्मीर में देखिए ठंडी ज़्यादा होती है, तो इस तरीके से हमने इसको याद करा था। तो वुलर झील कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है। इसी के साथ साथ देखिए जम्मू कश्मीर की और भी झीलों को हमने ट्रिक से याद करा था, जिसमें आई थी देखिए बेरीनाग झील, शेषनाग झील, अनंतनाग झील और नगीना झील। तो यहाँ पर देखिए नाग का साउंड जो है वो आपको देखने को मिलेगा। तो मैंने आपको क्या बताया था कि देखिए जम्मू कश्मीर में इतनी ठंड गिरती है कि जो लेक होता है, जो झील होती है, उसमें पाए जाने वाले सांप जो होते हैं वो भी जम जाते हैं, ठीक है। तो ये हमने ट्रिक से याद करा था। तो देखिए फ्रेंड्स, जितने भी नाग से रिलेटेड आपको देखिए झील देखने को मिलेगी वो सारी जो है जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है। इसमें देखिए एक इंपॉर्टेंट और पॉइंट आपको ऐड करना है कि अंचार झील जो है ये देखिए कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। जम्मू कश्मीर में स्थित है अंचार झील। इसको कैसे याद रखेंगे? बहुत ही सिंपल है। देखिए अंचार में देखिए हमको देखिए कैसा साउंड आ रहा है, अचार जैसा साउंड आ रहा है, ठीक है। हम खाने में जो अचार यूज करते हैं वैसा हमको साउंड यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो अचार का स्वाद जो है जब तक वो मुंह पे नहीं लगेगा तब तक हमको नहीं आता है। अचार को हम मुंह की मदद से खाते हैं। तो फ्रेंड्स, मुंह वाला साउंड जो है वो किस राज्य में देखिए या केंद्र शासित प्रदेश के नाम में हमको देखने को मिल रहा है? जम्मू में। देखिए जम्मू, मुंह यहाँ पर देखिए साउंड हमको देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से देखिए लिंक करके बड़ी आसानी से आप देखिए याद कर पाएंगे और एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, बड़ी आसानी से आपको क्लिक हो जाएगा, ठीक है। तो अंचार झील कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। देखिए रिसेंटली अभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, ये अंचार झील जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो देखिए यहाँ पर पूछा गया था भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो वुलर झील है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये।
उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स, ये भी मैंने आपको ट्रिक से बताया था, बहुत ही सिंपल है। लोकटक झील जो है ये मणिपुर में स्थित है। तो हमने देखिए इसको लिंक कैसे करा था कि एक लड़का है, ये लड़का क्या करता है, देखिए मणि को खाता है। तो जब भी ये मणि को खाता है तो इसके मुंह से कैसे आवाज आएगी, कटक कटक की आवाज आएगी, ऑब्वियस सी बात है। तो देखिए कटक कटक वाला साउंड जो है ये आपको लोकटक में देखने को मिल जाएगा, लोकटक कटक, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए हमने इसको लिंक करा था। तो मणिपुर में देखिए स्थित है लोकटक झील। तो यहाँ पर देखिए किस राज्य में स्थित है, मणिपुर में स्थित है, बी आंसर। प्रसिद्ध लेगुन झील चिल्का किस राज्य में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखिए ये, बहुत बार देखिए चिल्का झील से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए यहाँ पर हमने बड़ी आसानी से इसको याद करा था कि चिल्का में देखिए चील का साउंड हमको देखने को मिल रहा है और चील की देखिए प्रवृत्ति क्या होती है, उड़ने की होती है, ठीक है। तो उड़ने से बना हमारा उड़ीसा, तो चिल्का झील कहाँ पर स्थित है, उड़ीसा में स्थित है। इस तरीके से हमने याद करा था। और मैंने आपको बताया था कि भारत की देखिए खारे पानी की सबसे बड़ी झील जो है वो कौन सी है, चिल्का झील है। देखिए अगर हम बात करेंगे कि भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील की, तो वो चिल्का झील है। अगर हम बात करें कि भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी इनलैंड झील कौन सी है, इनलैंड मतलब अंतःस्थलीय झील, तो वो कौन सी आ जाएगी, देखिए राजस्थान में स्थित है सांभर झील। सांभर झील जो है वो इनलैंड के केस में, और अगर आपसे सिर्फ ऐसा पूछे कि भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है तो वो है चिल्का झील। दोनों को लेकर कंफ्यूज मत होइएगा। चिल्का झील जो है ये एक देखिए लेगुन झील है। अब लेगुन भी मैंने आपको बताया था अच्छे से कि लेगुन का मतलब क्या होता है, समुद्र या महासागर के किनारे स्थित जल का वह क्षेत्र होता है जो सागर से आंशिक रूप से या पूर्णतः अलग होता है। समुद्र के किनारे पे होता है और सागर से आंशिक रूप पे अलग होता है या फिर पूर्णतः अलग होता है, उसे ही हम क्या बोलते हैं, लेगुन बोलते हैं। तो भारत का सबसे बड़ा लेगुन जो है वो चिल्का झील ही है, ये चीज भी आप ध्यान रखिएगा। तो देखिए यहाँ पर चिल्का झील किस राज्य में स्थित है फ्रेंड्स, ओडिशा में स्थित है, सी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, भारत में ताजे जल की सबसे बड़ी झील वुलर किस राज्य में स्थित है? तो सोचिए कि एग्जाम में क्वेश्चन आया, वूलर देख के आपको क्या वूलन समझ में आ रहा है और ठंडी की जगह पर पहना जाता है, तो यहाँ पर हो गया हमारा जम्मू कश्मीर, डी आंसर। अंचार झील किस राज्य में स्थित है? देखिए अंचार झील, अंचार में देखिए अचार का साउंड हो रहा है और उसमें देखिए उसे मुंह से खाया जाता है, अचार को मुंह से खाया जाता है। तो मुंह का साउंड जो है फ्रेंड्स कहाँ पर आ रहा है, देखिए जम्मू में आ रहा है, मुंह आ रहा है देखिए यहाँ पर, तो जम्मू कश्मीर में स्थित है अंचार झील, डी आंसर। विश्व प्रसिद्ध खारे जल की झील सांभर किस राज्य में स्थित है? फ्रेंड्स देखिए सांभर झील जो है ये देखिए खारे पानी की झील है और भारत की इनलैंड सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है, सांभर झील ही है, जो कि राजस्थान में स्थित है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, राजस्थान में स्थित है ये सांभर झील। इस झील से ही देखिए नमक का उत्पादन जो है वो किया जाता है। तो बहुत ही देखिए विश्व प्रसिद्ध झील है ये सांभर झील, राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम, वेम्बनाड झील किस राज्य में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखिए फ्रेंड्स ये वाला। वेम्बनाड झील को देखिए मैंने आपको ट्रिक के माध्यम से बताया था। वेम्बनाड झील में देखिए मैंने स्टार्टिंग को क्या कर दिया, इसको बू कर दिया तो बन गया बैम्बू। और बैम्बू जो होते हैं अलग अलग टाइप के थिन बांस जो है वो केरल में सबसे ज्यादा पाए जाते हैं, जिनसे देखिए घर की बहुत सारी एसेसरीज जो है वो बनाई जाती है, जैसे कुर्सी हुआ, टेबल हुआ, बहुत सारी चीजें जो है वो बनाई जाती है। तो, तो थिन देखिए बैम्बू के लिए केरल जो है वो भारत में बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध है थिन बैम्बू के लिए। तो फ्रेंड्स ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं कि बैम्बू का संबंध जो है वो किससे है, केरल से है। ठीक है, तो इस तरीके से देखिए वेम्बनाड झील जो है ये कहाँ पर स्थित होगी, केरल में स्थित होगी। वेम्बनाड झील जब भी आएगा आपको देखिए यहाँ पर बैम्बू का साउंड आएगा और बैम्बू कहाँ से रिलेटेड कर रहा है, हमारा केरल से रिलेटेड कर रहा है, तो तुरंत आप आंसर जो है वो टिक कर पाएंगे। इसी में देखिए ध्यान रखिएगा वेम्बनाड झील जो है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं ये भारत की सबसे लंबी झील है। अगर सबसे लॉन्गेस्ट अगर लेक की बात करेंगे भारत की तो वो कौन सी है, वेम्बनाड झील है। क्लियर हुआ फ्रेंड्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। साथ ही देखिए केरल में दो और झीलों का नाम आपको दिमाग में रखना है। एक है पेरियार झील। पेरियार झील जो है देखिए बहुत ही सिंपल है, वहां पर केरल की सबसे लंबी और सबसे बड़ी नदी जो है वो पेरियार नदी है, तो उससे देखिए आपको बिल्कुल आसानी से याद हो जाएगा कि पेरियार झील जो है वो कहाँ पर स्थित है, केरल में स्थित है। ठीक है, इसके बाद देखिए आती है अष्टमुडी झील। अष्टमुडी झील जो है ये देखिए अपनी आठ भुजाओं के कारण बहुत प्रसिद्ध है, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, अष्टमुडी झील नाम पड़ा है। अष्टमुडी झील और वेम्बनाड झील जो है ये देखिए लेगुन झील है, जबकि पेरियार झील जो है ये लेगुन झील नहीं है, ये समुद्र के देखिए या सागर के कोने पे नहीं पाई जाती है। पेरियार झील जो है ये देखिए एक लेगुन झील नहीं है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आजकल देखिए फ्रेंड्स एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि केरल स्थित लेगुन झीलों को क्या कहा जाता है, तो केरल स्थित लेगुन झीलों को ध्यान रखिएगा कयाल के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है, कयाल के नाम से जाना जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हाल ही में देखिए एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था ये, तो ध्यान रखिएगा कयाल कहा जाता है केरल स्थित लेगुन झीलों को। तो ये केरल से रिलेटेड देखिए मैंने आपको झील एक बार और रिवाइज करवा दी है। तो क्वेश्चन में पूछा गया था कि वेम्बनाड झील जो है वो किस राज्य में स्थित है, तो यहाँ पर देखिए हमने इसको बनाया बैम्बू, और बैम्बू जो है वो केरल से रिलेट कर रहे हैं, तो हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी आंसर, केरल में स्थित है, लॉन्गेस्ट झील है इंडिया की। कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? देखिए फ्रेंड्स कोलेरू झील जो है ये एक मीठे पानी की झील है और ये भी एक प्रकार की लेगुन झील है। कहाँ पर स्थित है? ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। इसे आप ध्यान रखिएगा, देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है, बी आंसर यहाँ पर सही होगा। कोलेरू झील जो है ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। भारत में विशालतम लेगून निम्न में से कौन सा है? सबसे बड़ा लेगून जो है वो कौन सा है? चिल्का है। ठीक है फ्रेंड्स, बी आंसर यहाँ पर मैंने आपको बताया। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं।
लोकटक है, लोकटक क्या है? एक प्रकार की झील है। कहाँ पर स्थित है ये? मणिपुर में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन एक लेगून झील नहीं है? देखिए फ्रेंड्स, कौन सी एक लेगून झील नहीं है? अष्टमुडी झील जो है देखिए ये एक लेगून झील है। चिल्का झील भी एक लेगून झील है, ठीक है। भारत का देखिए सबसे बड़ा लेगून है चिल्का झील। पेरियार झील, पेरियार झील जो है ये एक लेगून झील नहीं है। पुलिकट झील जो है ये भी एक लेगून झील है, ठीक है फ्रेंड्स। पुलिकट झील कहाँ पर स्थित है ये मैंने आपको देखिए ट्रिक के माध्यम से बताया था, एक बार और मैं आपको देखिए फिर से बता देता हूँ, रिवाइज करवा देता हूँ। पुलिकट झील, देखिए यहाँ पर क्या नाम है, पुल और कट। तो पुल को देखिए जब हम कट कर देते हैं तो ये पुल कैसा हो जाता है, ये आधा हो जाता है, ठीक है। और अगर पुल कट गया तो लोगों का मिलना खत्म हो गया, तो यहाँ पर मिलना खत्म हो गया। तो कट करने से देखिए पुल आधा हो गया और मिलना खत्म हो गया। आधा से देखिए हमारा हो जाएगा आंध्र प्रदेश और मिलना से देखिए हमारा हो जाएगा तमिलनाडु। देखिए तमिलनाडु में मिलना छुपा हुआ है। तो इस तरीके से देखिए पुलिकट झील जो है ये आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की बॉर्डर पर स्थित है। समझ में आया आपको? और ये एक प्रकार की लेगून झील है। तो देखिए इस तरीके से हमने याद करा था। तो पुलिकट झील जब भी आएगा, पुल को कट कर रहे हैं तो आपके दिमाग में क्लिक हो जाएगा कि यहाँ पर देखिए पुल आधा हो गया और मिलना लोगों का रुक गया, तो आधा से आंध्र प्रदेश और मिलने से तमिलनाडु। तो पुलिकट झील जो है ये एक प्रकार की लेगून झील है। तो यहाँ पर देखिए पेरियार झील जो है ये एक लेगून झील नहीं है। सी आंसर। निम्नलिखित में से कौन सी झील भारत के दो राज्यों की साझेदारी वाली झील है? तो दो राज्यों की देखिए साझेदारी वाली झील कौन सी है? चिल्का झील बिल्कुल भी नहीं, कोलेरू झील ये आंध्र प्रदेश में देखिए, लोनार झील, देखिए लोनार झील जो है यहाँ पर देखिए आगे वर्ड है लोना, और लोनावला जो है एक फेमस देखिए टूरिस्ट प्लेस है जो कि कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। सभी को पता है लोनावला खंडाला, तो कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में। तो लोनार झील जो है ये देखिए यहाँ पर लोनावला का साउंड आ रहा है हमको, तो ये कहाँ पर स्थित है? ये महाराष्ट्र में स्थित है। लोनार झील महाराष्ट्र में स्थित है। इसके बाद देखिए पुलिकट झील, पुलिकट झील जो है ये देखिए भारत के दो राज्यों की साझेदारी वाली झील है। मैंने अभी आपको बताया आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, तो यहाँ पर डी आंसर जो होगा बिल्कुल सही होगा। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सांबर झील राजस्थान में स्थित है, बिल्कुल सही। लोनार झील मध्य प्रदेश में, देखिए गलत है। लोनार मैंने अभी आपको बताया, लोनावला देखिए यहाँ पे साउंड छुपा हुआ है, और लोनावला कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। तो ये लोनार झील जो है ये महाराष्ट्र की झील है, मध्य प्रदेश की झील नहीं है। तो लोनार झील मध्य प्रदेश ये सुमेलित नहीं होगा। यहाँ पर बी आंसर। चिल्का झील ओडिशा बिल्कुल सही है, कोलेरू झील आंध्र प्रदेश ये भी बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सी एक कृत्रिम झील है, मतलब एक आर्टिफिशियल झील है, ह्यूमन मेड झील है, तो कौन सी है वो? देखिए ध्यान रखिएगा, कोडाई कनाल। कोडाई कनाल झील जो है ये तमिलनाडु में स्थित है और एक कृत्रिम झील है, एक आर्टिफिशियल झील है। कोडाई कनाल शहर जो है उसके पास में स्थित है कोडाई कनाल झील। एक इंपॉर्टेंट चीज भी ध्यान रखिएगा, कोडाई कनाल शहर को देखिए पहाड़ों की रानी के नाम से भी जाना जाता है। तो कौन सी एक कृत्रिम झील है यहाँ पर, कौन सी एक आर्टिफिशियल झील है? कोडाई कनाल झील जो कि तमिलनाडु में स्थित है। ए आंसर।
निम्नलिखित में से कौन सी झील भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? तो देखिए ये भारत है, ये हमारा हो गया देखिए पूर्वी तट और ये हमारा हो गया पश्चिमी तट। तो चिल्का झील देखिए ये तो उड़ीसा में पड़ती है, तो ये तो हमारा पूर्वी तट पे है। अष्टमुडी झील, अष्टमुडी झील जो है ये केरल में स्थित है और केरल देखिए ये हमारा पड़ता है पश्चिमी तट पर। तो अष्टमुडी झील जो है ये पश्चिम तट पर स्थित एक झील है, बी आंसर। पुलिकट झील जो है ये देखिए आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की बॉर्डर पर स्थित है। कोलेरू झील जो है ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। ये सारे देखिए पूर्व की तरफ पड़ते हैं और पश्चिम की तरफ है अष्टमुडी झील। ठीक है, तो यहाँ पर बी आंसर जो होगा बिल्कुल सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। नागिन झील किस राज्य में स्थित है? तो देखिए नाग से रिलेटेड मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि नाग वर्ड जिसमें भी आ जाए वो सारी जम्मू कश्मीर की झीलें हैं। झील में देखिए ठंड के कारण सभी नाग जो है वो जम जाते हैं जम्मू कश्मीर में। तो जम्मू कश्मीर ए आंसर। कयाल क्या है? कयाल क्या है? देखिए केरल के लेगून को क्या कहा जाता है? कयाल के नाम से जाना जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, डी आंसर। निम्नलिखित में से कौन भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में जाना जाता है? देखिए लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में किसे जाना जाता है? नैनीताल को। भारत के देखिए लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में नैनीताल को जाना जाता है। ssc में क्वेश्चन पूछा गया था ये, ये आंसर यहाँ पर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्न में से किसको रहस्यमय झील मिस्ट्री लेक कहा जाता है? देखिए रहस्यमय झील मिस्ट्री लेक किसे कहा जाता है? रूपकुंड झील को कहा जाता है। रूपकुंड झील जो है ये कहाँ पर स्थित है? ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, उत्तराखंड में स्थित है। उत्तराखंड में स्थित है रूपकुंड झील। डी आंसर यहाँ पर सही होगा। इसे रहस्यमय झील कहा जाता है। क्यों कहा जाता है इसे रहस्यमय झील मिस्ट्री लेक क्यों कहा जाता है? तो इस झील के पास में देखिए 1942 में 500 से ज्यादा कंकालों की खोज की गई थी। इन मानव कंकालों के रहस्य के कारण इस झील को रहस्यमय झील जो है या फिर कंकाल झील, इसे इंग्लिश में बोला जाता है स्केलेटन लेक जो है वो कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, रहस्यमय झील रूपकुंड झील को कहा जाता है। समझ में आया आपको? उत्तराखंड में स्थित है ये। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चपनाला झील किस राज्य में स्थित है? तो देखिए असम की आपको एक झील का नाम ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है, चपनाला झील असम में स्थित है। सी आंसर। भारत की फुलहर झील स्थित है। देखिए फुलहर झील जो है इसे फ्रेंड्स गोमत ताल के नाम से भी जाना जाता है। क्या कहा जाता है इसे? गोमत ताल के नाम से जाना जाता है, क्योंकि देखिए यहीं से गोमती नदी का उद्गम जो है वो माना जाता है। और गोमती नदी हमको देखिए क्लिक होता है दिमाग में उत्तर प्रदेश, तो फुलहर झील जो है ये देखिए फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में ही स्थित है। उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले के पास में ये झील जो है वो स्थित है। ठीक है, इसे गोमत ताल के नाम से जाना जाता है। ये चीज आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
नक्की झील स्थित है। नक्की झील जो है ये देखिए एक मीठे पानी की झील है जो कि राजस्थान की सबसे ऊंची झील है, नक्की झील। ये झील जो है आबू के पास अरावली पर्वत श्रेणी में स्थित है। बहुत ही फेमस देखिए टूरिस्ट प्लेस है माउंट आबू, वहां पर देखिए ये झील जो है वो स्थित है, नक्की झील। कहाँ पर? राजस्थान। D answer. चिल्का झील जहां स्थित है वह है, चिल्का झील जो है देखिए कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा में स्थित है। और देखिए ये भारत का हमारा मैप हो गया, यहाँ पर देखिए चिल्का झील जो है वो स्थित है। तो ये देखिए पूर्वी तट पर मैंने आपको बताया था तमिलनाडु का तट जो होता है वो क्या कहलाता है? कोरोमंडल तट कहलाता है। और देखिए उड़ीसा का जो तट होता है उसे क्या कहा जाता है? उत्तरी सरकार के नाम से जाना जाता है, उत्तरी सरकार तट के नाम से। तो यहाँ पर देखिए घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ लिया है, उत्तरी सरकार तट जो है वो कहा जाता है। ठीक है, डी आंसर यहाँ पर सही होगा। चिल्का झील जहाँ स्थित है वह देखिए कौन सा तट है? उत्तरी सरकार तट है। क्लियर। पेंगोंग झील किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? हाल ही के दिनों देखिए बहुत ज्यादा देखिए चर्चित रही है पेंगोंग झील। कहाँ पर स्थित है ये? फ्रेंड्स लद्दाख में स्थित है, आप सभी को पता ही होगा। बी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। भारत की सबसे लंबी झीलें। देखिए भारत की सबसे लंबी झील कौन सी है? बेम्बानाथ झील। मैंने आपको बताया था कहाँ पर स्थित है ये फ्रेंड्स, केरल में स्थित है, भारत की सबसे लंबी झील। भारत की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है। भारत की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? देखिए चोलामू झील। ठीक है, ये झील जो है ये भारत की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है। कहां पर स्थित है ये? ये स्थित है सिक्किम में। कहां पर स्थित है ये? ध्यान रखिएगा सिक्किम में स्थित है। इसको देखिए मैंने आपको ट्रिक से बताया था, कैसे बताया था? देखिए चोलामू में वर्ड छुपा हुआ है चोला, और चोला जो है वो हनुमान जी को चढ़ाया जाता है, तो सिर्फ चोला नहीं चढ़ाया जाता है, उसके साथ में कुछ सिक्के भी चढ़ाए जाते हैं। ठीक है, तो सिक्के से हमारा बन गया था फ्रेंड सिक्किम। तो इस तरीके से देखिए हमने ट्रिक से याद करा था। तो चोलामू झील सिक्किम में स्थित है, जो कि भारत की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है। तो ए आंसर बिल्कुल सही होगा। ओके, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम आर्टिफिशियल झील है। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बच्चों को यहाँ पर कंफ्यूजन भी होता है, तो उसको क्लियर कर लेते हैं आज। भारत की देखिए सबसे बड़ी कृत्रिम झील जो है वो कौन सी है? गोविंद वल्लभ पंत सागर है। जो रिहंद बांध का देखिए रिजर्वायर है गोविंद वल्लभ पंत सागर, वो देखिए भारत की सबसे बड़ी आर्टिफिशियल झील है। यहाँ पर ए आंसर सही होगा। और ये कहाँ पर स्थित है? देखिए रिहंद बांध जो है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है और इसका रिजर्वायर जो है ये मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की बॉर्डर पर फैला हुआ है। ठीक है, बहुत बच्चों को कंफ्यूजन होता है जो भाखड़ा डैम का रिजर्वायर है गोविंद सागर, क्या वो भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है या फिर गोविंद वल्लभ पंत सागर कृत्रिम झील है? तो देखिए फ्रेंड्स गोविंद वल्लभ पंत सागर रिजर्वायर का देखिए जो कैपेसिटी है वो कितना है? 10.6 बिलियन क्यूबिक मीटर है। और जो गोविंद सागर है, जो भाखड़ा डैम का रिजर्वायर है, उसका देखिए कैपेसिटी कितना है? 9.34 बिलियन क्यूबिक मीटर है। तो उसको लेकर देखिए आप कंफ्यूज मत होइएगा। गोविंद वल्लभ पंत सागर जो है ये भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम आर्टिफिशियल झील है। क्लियर? ए आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं।
सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित करना है। सूची वन है और ये सूची टू है, इसको देखिए आपस में सुमेलित करना है। अष्टमुडी झील जो है ये कहाँ पर स्थित है? अष्टमुडी झील देखिए केरल में स्थित है। पुलिकट जो है ये देखिए आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की बॉर्डर पर स्थित है। यहाँ पर आंध्र प्रदेश ने दे रखा है तो तमिलनाडु, यहाँ पर पुलिकट झील तीन नंबर पर। रूपकुंड जो है ये कहाँ पर स्थित है फ्रेंड्स? रूपकुंड हमने बात करी थी उत्तराखंड में स्थित है। सूरज कुंड जो है ये कहाँ पर स्थित है? ये हरियाणा में स्थित है। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये भी इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। सूरज कुंड जो है ये देखिए एक काफी अच्छी टूरिस्ट प्लेस है। सूरज कुंड हरियाणा में स्थित है। इसको देखिए याद करने की ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। पेड़ पौधों की हरियाली जो है वो सूरज पर डिपेंड करती है। अगर सूरज नहीं निकलेगा तो पेड़ पौधे जो है वो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस नहीं कर पाएंगे, तो उनकी हरियाली जो है वो बनी नहीं रहेगी। इसीलिए सूरज का निकलना बहुत जरूरी होता है पेड़ों की हरियाली के लिए। ऐसे आप दिमाग में रख सकते हैं, सूरज कुंड जब भी नाम आएगा तब सूरज की वजह से ही पेड़ों की हरियाली बनी रहती है, तो हरियाणा आपको दिमाग में क्लिक हो जाएगा। ठीक है, उस तरीके से आप देखिए रिलेट करके इसको याद रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सीक्वेंस क्या बनेगा, टू थ्री फोर और वन, टू थ्री फोर वन, यहाँ पर बी आंसर जो होगा सही होगा। लोनार झील किस राज्य में स्थित है? लोनार झील जो है देखिए लोनावला यहाँ पर साउंड आ रहा है, तो यहाँ पर देखिए महाराष्ट्र में ये स्थित होगा, सी आंसर। निम्न में से कौन सही सुमेलित है? देखिए कौन सही सुमेलित है हमको वो देखना है। लोनार मध्य प्रदेश, ये सही सुमेलित नहीं है। नक्की गुजरात, ये भी सही सुमेलित नहीं है। नक्की झील कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में स्थित है। लोनार झील महाराष्ट्र में स्थित है। पुलिकट केरल, ये भी देखिए गलत है। पुलिकट जो है ये आंध्र प्रदेश तमिलनाडु की बॉर्डर पर स्थित है। कोलेरू ये आंध्र प्रदेश बिल्कुल सही। तो यहाँ पर देखिए हमको सही सुमेलित करना था, तो सी आंसर यहाँ पर सही होगा। कोलेरू झील जो है ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर भारत की झीलों से रिलेटेड सारे क्वेश्चन जो है वो कवर होते हैं। अगर आपने देखिए तीस क्वेश्चन अच्छे से कर लिए तो आपका देखिए भारत की झीलों से क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। मैंने आपको देखिए साथ साथ में कैसे याद रख सकते हैं, क्या तरीका है वो भी मैंने आपको अच्छे से बता दिया। तो I hope आप देखिए इन सब चीज़ों को आप भूलने वाले नहीं हैं। एक बार देखिए इस टेस्ट को लगाकर खुद से प्रैक्टिस कर लीजिए, उसके बाद में देखिए आपको बार बार रिवीजन करने तक की भी जरूरत नहीं लगेगी। तो फ्रेंड्स I hope आपको देखिए वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको देखिए वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं अपलोड करूंगा आपको उसका बेनिफिट मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।